नमस्कार दोस्तों मैं रंजना शर्माइक बर फिर से आपका स्वागत करती हूं समाचा 24 प्लस में शांती रतने फॉंडिशन में 26 जून को चतरवर ब्रांच में नशा मुक्ती दिवस बड़ी धूम दाम से मनाएक और भव्य कारेकरम आयोजित किया कारेकरम में संस्ता के प्रेजिदेंट इनजीत सिंग, वाइस प्रेजिदेंट बिपन सत्देवा, गेस्ट अफ ओनर के रूप में एक्ता सैगल, दिलमीत कौर, आशीश अगरवाल, तरंदीप और गरीश कुमार पुर्रा, हीरा सिंग धामी जी रहे शांतीरण फाउंडेशन के पार्क सेंटर से कारेकरम में भाग लिया और सभी ने नुकरनाटक के माध्यम से नशा मुक्त होने का तरीका भी बताया, संसागी हर ब्रांच के बच्चों ने सिंगिंग, डांसिंग और नुकरनाटक किये जिनको गेस्ट ऑफ ओनर्स के द्वा मनाया जा रहा है क्योंकि कुछ बहुत साल पहले में एक बहुत बड़ी मोमेंट हुई थी फॉरण में, इंग्लेंड में, कि यह जो ड्रग अब्यूज है, इसकी वैसे जो मौते हो रही थी और जो लीगल खेती के नाम पे इलीगल ट्राफिकिंग हो रही थी उस चीज को र बचा जाए और कितना प्रयास है कहां तक इसको लेकर जाने की मुहिम ही मैं यह चीज़ आपको हर बार जवाब देता हूं कि जब तक हमारे देश में नशा है, जब तक मैं जीवी तो मैं लगा रहूंगा और पूरी कोशिश रहेगी जारा से जादा लोगों को ठीक करने की अगर हम सारे ब्रांचों को मिला के चलें तो लगभग 200-500 प्रेशन्स होंगे जो कि हमारे हैं अभी इलाज ले रहे हैं और कब से फांडेशन ये चल रही है, अभी तक कितने लोगों को ठीक कर चुका होगा को ये नौ साल पूरे हो चुके हैं, दसवा साल चल रहा है शांतिरतन फांडेशन को अभी तक मेरे ख्याल से जो पेपर्स में काउंटिंग है वो ठाई हजार से जादा लोग हैं जो ठी देखें ये मीडिया से यहां खुद आई है, वो खुद देख सकती है कि शांतिरतन फांडेशन किस तरीके से इस दिन को बनाता है क्योंकि जिस तरीके से दिन मर दिन परिवार खतम होते जा रहे हैं, एक इंसान खतम होता जा रहा है और खास करके अगर आप पंजाब का हाल देखेंगे इस वक्त तो इतना बुरा हाल है पंजाब में कि हर तीसरे चौथे घर में एक एडिक्ट माँ पर है, मिया बीवी है, भेन भाई है, माँ बाप है, अगर आप जाकर देखें इस दुनिया की हालत और हमारे हिंदुस्तान की हालत तो इस तैम इन नशों ने बहु परेश्ट कदम है, देखें इस इस फिल्ड में काम करना चाहते हैं, जो इस इसको भीमारी मानते हैं, यह हर एक इंसान का काम है कि इस नशे से कैसे लोगों को दूर कराया जाए, वो शिरफ शान्ती रतन फांडेशन अपने विखार पे जितना कर सकती है कर रही है मेरा नाम मुकेश गिल है मैं प्रेज़न्ट हूं लक्स्ता फंडेशन फिंडिया एंड डेलीडर वीज़र फॉर्म मेरे को 20 साल हो गए इस प्रोग्राम करना काम करते हुए और इंदर भाई विपन माज़सा पे साथ मैं खम से कंदर 16 सालों से जुड़ा हुआ हूं के और यह जो 20 जून है कि यह हम हर साल इसको सल्रीब्रैट करते है और हम लोग इसके अंदर एक चीज और एंड़र चाहते हैं सबस्क्राइम के और हम लोग पशिच करते हैं कि हम अम अडिक्शन प्रोडम को भी एटिद करे हैं और इसको इंपलेमेंट करें आप बच्चों के लिए मेरा बस यही मैसेज है बस नशे से दूर रही है और कुछ नहीं बस क्योंकि आप भी किसी के बच्चे हैं कोई मा, कोई बहन, कोई पत्नी, कोई आप जितने एफेक्ट होते हैं उसे ज्यादा एफेक्ट आपके घरवाले होते हैं Hello everyone, I am Tarandeep Kaur Bindra, I am the founder of Vivid Vibes which is the first aerial yoga studio in Noida and today I am here at Shanti Ratan De-Addiction and Rehabilitation Center and it's a pleasure that I am called here as a guest of honor आज यहाँ पर आके मुझे पहली बार यह realize हुआ कि नशे की एक अलग दुनिया है और जो लोग इससे जूज रहे हैं वो कितनी मुश्किल जिन्दगी जी रहे हैं यहाँ पर जब मैंने performances देखी सारे participants की तो मेरा दिल जिन्जोड गया क्योंकि उनके अंदर इतना जजबा है इतनी जीने की चाह है और इस मंच पर आकर perform करना अपने आप से रोज लड़ना ताकि यह आदत से छुटकारा पाना अपने आप में एक जीत है मैं इटा सेगल, founder and mentor, motherhood club and kiddo mentry एक group चलाती हूँ जिसमें माओं को thank you बोलते हैं, बच्चों को मौका देते हैं कि अपने हुनर को वो दिखा पाएं लेकिन जब एक माँ को या बाप को यह पता चले कि उनके बच्चे एक ऐसी चीज की वज़े से बिमार हैं, तो दिल दुखता है ऐसी भी एक दुनिया exist करती है, जिसको हमने शायद फिल्मों में देखा था और हमें लगता था कि यह सिर्फ कहानियों में होता है लेकिन आज जो यहाँ पे शांती रतन फाउंडेशन में आके देखा, कि यह एक हकीकत है और एक ऐसी हकीकत है जिसके बारे में बहुत लोगों को जानना चाहिए ताकि वो अपने बच्चों को गाइड कर सके और हम माबाब जो हैं अपने बच्चों को प्यार से समझा सके कि बेटा अगर नशा करना है तो जिन्दगी का नशा करो नशा करना है तो परिवार से प्यार का करो, गंदी चीजों को हात मत लगाईए जो एक शौक्या होती है चीजे, जिसों कई बार माबाप ही देते हैं बच्चों को, वो कब एक आदत बन जाती है, पता ही नहीं चलता है, तो यहां आके एक हकीकत से मुलाकात हुई है, और एक ऐसी हकीकत, जिसके बारे में सिर्फ आज सुनके देखके मैं यहां से नहीं करेंगे, बच्चों को अवेर कराएंगे, माबाब को अवेर करवाएंगे और हम शांती रतन फांडेशन की भी मदद लेंगे इसमें ताकि उनका जो एक मिशन है, वो बहुत लोगों तक पहुंचे और और भी बहुत सारे बच्चे हैं और बड़े हैं जिनका उद्धार हो विष्ट एक मेरी इंजले करें खरी और हगों इस सब्सक्राइं में रखेंगे इसलिव कि उ लोगां विए आर लेप दूराइंट इस वेडिशन, ठाल्व और हैं और लादन, तो पर मन्स प्रण्टार ही जिए और विए ऐ हां इन गलेटाशर को दोड़े इसूपूर्ण क अच्छिली फिल देफिनेटली मेरा नाम गारी है यह एक आच्छ मुक्ति गेंदर अभियान के तहर्ट 26 जोन 2022 इक आपर प्रोग्राम आजयों किया गया है बहुत ही सुन्नर प्रोग्राम है नशे इससे कैसे दूर रहा जाता है कैसे इससे बचने के लिए क्या क्या करना जिर है कहां कहां पर मदद अविलेबल है इस सबका पता होना ज़रूरी है क्योंकि समाच में इसको एक हिकारत से देखा जाता है कि यह नशा करता है और यह गलत आपनी है लेकिन ऐसा नहीं है नहीं है और इस बिमारी से बिमारी का हिलाज है कोई भी ठीक हो सकते ज़रूरत है ए हुआ हुआ है